किताब बिपरन की रीत तो साच दा मार्ग पाग दूचा लेखक सरदार गुर्बग सिंग काड़ा अफगना अठ्वे कांड़ दा नौवा पाग अखंड पाट दी रीत पंथ विच कदों अते के में आई वहिगुर्जी का खालसा वहिगुर्जी की फते सरदार गुर्दियाल सिंग दीता अपने सुबा उनसार सवेरे चार वजे ही इशनान आद करके नेतने बिच लीन हो गय सन पाई ग्यान सिंग जी ने भी रोज दी किरिया अते नेतनेम तों वेलें होके ठीक सात वजे आप अते बुलाई गुर्दियाल सिंग होरा ने सुख अनांद पुछन वारी रसम पूरी करके ग्यान सिंग तों पुछया गुर्दियाल सिंग ग्यान सिंग जी गुरू महाराई दा परकाश किन्ने वजे कर दे हो दास पंच बजे हाजरी परन गया सी ओस विले ताई अंदर दी बतीवी बंग सी ग्यान सिंग परकाश करन दी सेवा ते पाई जीवन सिंग जी ही हन पहला ओ संतां दा पैरा पूरा कर दे हन फिर शेख और वजे महाराई दा परकाश करके हुक्मना मा लई दे हन परकाश फिर आज तोसा कर देता होना है तदे ही कुसर मुसरो हो रही सी गुर्दियाल सिंग की गल परकाश करके महाराजी दा हुक्म लैन विच दास कोड़ों कोई पोलो गई सी ग्यान सिंग तो हड़े कोड़ों कोई पोल गुरु क्यों कराए ओ आड़े एथेवी कर्मकांडी विदी विदान ही पारे है परकाश अथवा सुख असन करंदी जेड़ी विदी संताने मिथी होई है कोसो उनसार इस सेवादा अदकार सिर्फ पाई जीवन सिंग जी कोड़ ही है बस इसे गल दी चर्चा सी पारे तां होर भी कई तरह दे ओरे हन पर दास दी दिली इच्छा है के आप जी दा त्यान किसे होर पासे ना जावे आओ अपनी विचारन अगे तोर ये दास तो हड़े खोड़ों जाके अपने वीर इशर सिंग नाल काफी रात गए तक विचारां करदा रहा सी आप जी दे बचना वाली टेप भी उसने सुनी सी वो पश्तावा करन लागपया सी के अजहे विदिया वाले अते किसे दिया मुरादा पूरिया करन वाले पाठा वे चल असी क्यों हिसाप हों दे रहे पर नाल ही साड़े दुहां दे मान विच ये प्रशन बार बार उठरे असी के आखर अजहे पाठा वाला रिवाज पंत विच के में अते कदों आया मंतर पाठा दी खंडणा वाले गुर्बानी दे ए शवद जो आज विचारे हन पहला किसे दी विचार अधीन क्यों नहीं आये गुर्द्याल सिंग दास ने पहला में बेंती कीती है के पार्ती मनोख विच जागरत लेउन दा सिदा अर्थ एही सी के ब्रह्मनी माया जालदियां तंदा तोड़ियां जादियां गुर्देव जी दा वशेश वास्ता ब्रह्मनी रीत नाल ही प्यासी गुरु ग्रन सैब जी दी बानी दा पहला अखर एक ब्रह्मनी विश्वास वालयां पगवाना दी मनोख दी खंड़ना करता है फिर जब जी सैव दी पहली तो का तो ब्रामनी सुच्चमवाडी कर्मकांडी रीत दी खंडणा होनी अराम्ब हो जान्दी है तीर्थ इशनान, ओन्नदान, थित्तावारां, मस्यापुन्या संग्राध, जादू टूने, जंतर मंतर, वरा सरापां, गाल की जनम संसकारां तो लेके मरन संसकारां तक ब्यांत कर्मकांडी रीतां सारे दा सारा ब्रामनवाद ही है पर्मापुलेख्यां तो रहत ग्यान ग्यान अत्वा पूर्ण मनोख बनोण वास्ते बिपरांदियां इना रीतानू मनोख दे आच्रन विच्चों कड़णा सी शिरीगरुगरां सैफदी दियां लगपगसार या पावन बाणियां वेच किसे ना किसे रूप वेच इना ब्रामनी कर्मकंडां दी खंडणा कीती होई है ब्रामन वास्ते इना रीतां दा खंडण उस दी मौत सी क्योंके उस दी बहो रंगी ठगी दा शानदार महाल इना रीतां दे आसरे ते ही खड़ा है अराती असां वेखिया के तरंप उस्तकां दे मंतर पाठां दी खंड़ना करन समें गुर्देव जी ने बहुता ब्रामन नों ही संबोधन कीता हुया है इस दा अर्थ के मंतर पाठ केवल अते केवल ब्रामन दी देन यही कार्ण सी के ब्रामन सत्गुना दा अथवा गुरू करदा निजी दुश्मन बण गया सी बशेश करके हिंदूआ विच्चों ही बहुते लोग सिखी तार्ण कर रहे सान ब्रामन देन रात दा बौता साड़ा यह सी के सेक बांडरे अजहे सारे हिंदू ब्रामनी पंजाडी नो क्यों पनी तोड़ी जा रहे हैं जयों जयों गुरू नानक सहीब जी दे जयां रूपी अमोग बांडी करा मात नाड़ गरीब वही कार नो मुगलिया समराट दी इन मनननतों मी आकी हुंदा जानदा वेहदा सी त्यों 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 ब्रामन नो वद होल पैरे सान ब्रामन विचारां विचर डुबा ओया सी हाई नियारे गुरू दे ए नियारे सिक किते बोदिया नाड़ों मी बाद शक्ती शाली राज स्थापत ना कर लेन हाई मेरे इस इंदर जालदा की बनेंगा मेरी ता सारी आमदन अत्वा मेरी सारी प्रभुता है ही इना कर्म कांडी रीतां दे आस रेते पामे ब्रामन ने गुर इतियास अत्वा सिख इतियास विच अपनी मर्जी दे कई रड़े पादते सन अते सिखी ली कात करड़े होर भी पारया सी पर उसली सब तों वड़ी सिरदर दी गुरूदा ग्यान सी गुर्मत ग्यान उस दी पहुंचतों बड़ी दूर जाब राजया सी उस नाड किसे परकार दी शेड़ शाड कर सकनी असंबब हो चुकी सी ब्रामन समाई दे सारे सिरकड़ा ने एविचार बनाई के किसे तरह सिखां दी शर्दा गुर्बानी ग्यान नू समझन दी लोड़तों हटाई जा सके जे किते अजेहा पाणा विर्थ जावे ता फिर गुर्मत मरजादानू कर्म कांडी शकल दे देन वेच कोई मुशकल नी ओनी जाद मरजादा कर्म कांडी बन गई ता सिखी दे पंजेक कार फिर निरावखावा ही बन के रह जणे हैं जिन्नाचर गुरु नानक सैव जी पांच पूतक सरीर विच विचर दे रहे, ओनाचर बिपर दी, किसे पासे भी कोई दाल ना गड़ी, गुर्मत मर जादा अते गुर्मत सिदात दा उपदेश, नित दिन्दे रहन वाले अते इनकलाबी शक्ती वाले, नियारे आचरन नाल, सिंगा नू जोडी रखन वाले सिखी दे, बाग दे सुचेत माली, अते इस दी रखवाली करन वाले, गुरु नानक सैव जी ने सान सतारां सो आठ विच पांच पूतक सरीर विच विचरन वाली खेड समापत कर देती, आपनी था गुर्मानी नू गुरु थापके, आप आ अते सेख पंथ नू गुर्मतों जानू कराई राखके, गुरु दी मातों सार जीवन टाल रखन दी, परेरना कारदे रहन दी सारी जुमेवारी पंथ नू सौप देती, पंथ ने हर पकों आपनी राखी होन आप ही करनी सी, एड़ी वड़ी जुमेवारी सौप पनतों पहि पूरी जोगता दा मालक बन चुका सी, पंथ, बीरबाल, गंगु सुचाना दा आधी अकिरत कंतानू आपनी अखी वेख पर्ख चुका सी, एसलियो ब्रह्मन वलों पूरी तरह सुचेत सी, पर उस समें दी सियासी शक्ती दा मालक तांग देला हते तार्मक जुनूनी सी, उ उस वाए मुसलमान दे बाकी तर्मा वाडयानू काफर समझ के उना दी जान दा दुश्मन बनेया होया सी, खालसा जी ने मजलूमा दी सहता करनी अरंबी तांदिली दा तक्त सेख पंथ दा वेरी बन खुलोता, पंथ दे सूर में जथे दाराने उस जालमी हकुमत दा पोग उपा के खालसा राई दी स्थापना करन दा बीडा चोक लिया, इस महान कार्जनू सिरे चाडन लई, सिर्थ अड़ी बाजी ला चुके पंथ नू अपने जदी कार काड़ते आके, जंगना अथवा मारूथ हलां विच रहना पहर्या सी, वास्त वेच समुच्चे पंथ दा अखांड पाठ दे अरंब होन बारे, पाईकान सिंग जीनाबा ने गुर्मत मार तंड दे चार सो बाई सफे ते इस पर कार लिखिया है, खालसे दे बुड़े दाल दी रीद सी, के जाद मुहिमते जान, जां होर कठन कार्ज करन दा मोका बने, तद गुरु गरन सेबदा प पई तरह दे विगन उजन दे सन, स्यानिया दी सलानल अखांड पाठ दा प्रबंद कीता गया, के तेरां पहर विच पोग पागे, कार्ज रंब कीता जावे, बुड़े दालतों तरना दलने रीद अपना ली, अते फिर सारे पंथ विच रिवाज पह गया, हौली हौली अखांड पाठ तंतर शाष्टर दे दसे पर जोगा मांग एक मंतर जापो गया, उसे तरह अखांड दीवा तूप कल्च स्थापन नली एर आदग दा वरताओं लगा, मनों कावना दी पूरती लई, ये पाठ उत्म सादन मन्या गया, गुरू सह बांदे समें, कदे अखां दालू, अथवा गुर्मख प्यारा सी, ग्यान सिंग, पंत विच बिपर्न की रीत दी नी रखन वाड़ा, ये से आनेयां दा टोला, किनना लोकां दा सी, बुड़े दालनू पहला सैज पाठ करंदी, अते फिर अखांड पाठ अरंब करंदी सला देन वाड़े, वो केड़ मा पुर्कसान, जिनना दी कोई गल बुड़ा दाल विच मोड़ी नहीं सी जान दी, जे आप जी ने इस बारे कोई खोज कीती है, का किरपा करके इस गल्दा पेद समझावो, गुर्द्याल सिंग, सरदार ग्यान सिंग जी, गुर्मत मारतांड दी ए लिखत पढ़के, दास ने फिर सारी कोशिश एसे गल्दी खोज कारंते ला देती सी, जो पाना वर्तिया सी, कोस्दी तस्वीर असल विच यूँ है, चिरांतों ताड लाई बैठे ब्रामन दा दाफबन दा समा आ गया, विदवान ब्रामन ने पहला पंजातों विवाद बाणियां कांठ कर लें, फिर पंजा प्यारें कोणों अमर्थ शक्या, गुर्बानी दे अर्थ विचार समझन वेच, उच कोटी दे एस विदवाननों केडी ओखा सागदी सी, वो हर पकों निपोन ग्यानियां वाड़ा पेख बना चुका सी, जवाना लाड़ों बुड़े शर दालुआ थे, जाद समेग बुड़ा दाल दा महपुरखा बने, जांग दे मैदान वेच उसनू जान दी कोई दोड नहीं सी, जथे नू दुमे वेड़े गुर्बानी दा पाठ सुनन दा, अते पुरानक कथा कहानियां विच ली, करा मातां दी मठी मठी पान चाड़ के, बड़े रोचत साखियां सुना सुना के, बुड़ा दालनों में हाल करी रखदा सी, मुहिमते गए जथे पिछों, सियाने दा ये टोला लंगर पानी दा प्रबंद करदा, अते वहीर दी सुर्त रखदा, बेमारां अत्वा जखनियां दा दवा दारू करदा, अजही निशकाम अते लाहे बंदी सिवा करके, दिल मो लैन दी कलावाले, पेखी महापुरुख जीदा सतकार सिखरांते जापोजा, कुटल बुदी महापुरुख जीदा सतकार, दुज्ये दलां तक भी खिलर गया, तरम दी सारी कारवाई, इना विदवान महापुरुखांतों पोश्के, कीती जान हार समय सिमरना फेरदा होया, सातना वाई गुरुदे जाप वेच, बुल हलाई रखन बाला, चड़ी कलावाले बाने, अते बानी दी रंगन बाला, एही तांसी ओ सर्बसतकार्त महापुरुख, अते स्याना, जिसने बुड़े दालनू पहला सहज पाठ, ते फिर अखांड पाठ अरंब कर लेंडी, सला दितीस, नुहों जाप कर दे रेंड वाड़ा, एक कप्टी अपनी जोजनानू सिरे चाड रहा सी, गुर्देव जी दा फुर्मान है, हार हार करें, नित, कप्ट कमाम है, हिर्दा शोध न होई, पन्ना सात सो बती, जीडा कप्टी गुर्बानी दे ग्यान वेच, रड़ा नहीं सी पाठ सकया, उसने सिख जगत नू गुर्बानी दे ग्यान नाड़ों तोड़के, तंतर शैस्तर वाड़े कातक परमनार जोड देन विच सफलता हासल कर ली, लुहा गर्मवेख के जालमने, अजही सोध ते फेरनी साथ मारी, के गुर्मत से दांतों नू समझन वाड़ी रुची नू फे के राक देता, इस तरह खाल से विच बिपर्न की रीत दा खतरनाग बीज बीजिया गया सी, गुरु एतियास विच ब्रह्मनी में थियास वरगिया कहानियां रडा के, गुर्बानी ग्याननू समझन दी लोड मुका के, गुर्मत से दां दी पालना कर दे रहन दी शर्दा नाड़ों, सेक नू तोडन वाड़ा जतन तां, पाई बाले वाली ज जनम साखी तों ही शुरू हो चोका सी उन सब तों बद खतरनाग अते कातक कारा ये हो गया के पंथनू गुरु गरन सैव दे विदी नड कीते जानवाले अखांट पाथ अत्वा सैज पाठादियां करामाती शक्तियां दे परमनल जोड देता गया बरामन नों पूरा ग्यान सी के अग्यतों गुरु गरन सैव ने वी लोकां दे कार्ज उसे करामाती शक्तिनल रास करी रखने हां जेस शक्तिनल देवी देवते लखां करोडा शर्दा लुआं दे कार्ज रास कर रहे हां बस जदू एक आर्ज रास होन वड़ा परम पका हो गया ता फिर केसने पड़ताल करनी है के गुर्बानी वेच अजहे मंतर पाठां दी विरोता वड़े शब्द भी हैं निर्वेगन ता नाल अखंड पाठ दी समावती होन लई सिखा ने अरदासा करी जान अपना तर्म बना लेना है इस महान काम जाबी दी खोशी नाल आफरे होए इस विपर ने सिरी अनादपुर सैबल मू करके कलगी तरजी दे चोट करद्यां पाख्या कीती ए बाजावारे दश मेह जीओ एक हाल सा हुन तेरा नी रेना समेदी चाल नाल ए मेरा ही पका सेख बन जना है हौली हौली एहदा तेज परताब खोके इसनों उसे थाते ले आमागा जित्थों 1469 विच तुम ही आके इसनों तोर्या सी अते तुम मेरे जनेवनों मुखाल कीता सी अखांड पाठ शुरू करा के ब्रह्मन ने हड़िया चोक के अते संग पाड़ पाड़ के आख्या एक गुरु नानक दे दसमें सुरूप जी तो हड़ी 244 साल दी कमाई नू मैं एको चटके नड़ खतम कर देता समझ लो इन कलाबी शक्ती वाड़े तो हड़े ग्यान नू होन सेखने समझन दी लोड़ भी नहीं मनने खोनता अखांड पाठ विच विगन पैजान के जानना कुर्बान कर देना सिखी दा तर्म बन जाना है मेरी रीत नार जुड़ दे जान विच तेरे खाल से ने निग मानिया करना है बरामन ने ननकाणा सहीब वालमू करके गंबीर सुर्वे चाख्या ए गुरु नानक जी तेरे अदूती ग्यानदा असर कबूल के जड़ा हिंदू पहला मेरी हजारां सालां दी सिख्या नू त्याग के अते मैंनू तोखा देके तेरे चंडे थले जावड़या सी उसने वास्तवेच आज तैनू भी पिठ दे देती है जिस खाल से ने तेरी दो सो चाड़ी साल दी करडी कारना अते तेरिया ला मिसाल कुरबानिया दी काख कदर ना कीती जिसने तेरे अनूपम ग्यान नू पेठ दे देती जिसने विपर की रीत दे नीडे ना जान वाड़ी तेरी वड मुली ताड़ना नू बे लोड़ी जानिया इटे अमोड बे कदरे अते बे इतबारे सेखनू फिर मैं मी केमे चाल सागदा है दोबारा मेरे चर्नी लगण ली जादवी दिली आया इस वड़े अकिरत काणू असामी फिर बे इतबारा ही कह के दुरकारी रखना है हे गुरु नानक जिसने तेनू पेठ देती ओ ना कारदा रह सकदा ना काट तेही कोई टकाणा लब सकेगा हुका वरके ब्रह्मन ने किया हे नरंकारी बाबा जी मैनू हजारा साल पहला तो तुरी यूदी आपनी गदीदा चसका पैचो का सी मैदा इस करके तेरे नेड़े ना लगा पर ए मांदपागा तेनू पाके भी गुवा बैठा है ए गुरु नानक सैब जीओ तुम वाक्यां ही अनूपम अते तान तान है तेरी तुलणा दा रहबर संसार ते ना कदे आया है अते शायद ना कदे कोई आवेगा ए गरीब नवा सद्गुर जीओ मैनू खिमा करी मैं जो कुछ कीता है ये मेरा मुड कदीमा दा तर्म है गियान सिंग पंथ ग प्यार वेच रंगे होई हिर्दे वेचो निकलिया आवजी दिया सचिया अते बाजलील गला ना मिन्नू मी आपने पैरा हिठो तर्ती खिसक दी अनबव होन लाग पई है पंथ दे पुवेक बारे चिंता तर हो गया है तो सांजेडी असलियत दा दर्शन कराया है मेरा लूनू आवजी दा तनवादी है आवजी दे इना भजना दी टेव दे उतारे वद तों वद त्यार करके सिखा विच वंड़ने दास अपना तर्म समझेगा मेता अगेतों किसे विदी नार कीते जानवाले पाठा आदविच कदे हिसाना लवांगा गुर्दयाल सिंग साचनू जिन्ना परचारांगे उन्नी ही गुरू दी सेवा है शबदी विचारनल जोड़ना अते दूजियानू जोड़ना ही गुरू दी असली सेवा है दास गोचरी कोई होर सेवा होवे तांदसुव किताब विपर्ण की रीत तो साचदा मार्ग पाग दूजा लेखक सरदार गुर्बग सिंग काड़ा अफगना अठमे कांड़ दा नौमा पाग अब आज गुर्जांट सिंग रूप वाली वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते